नमस्कार दोफ्तों जीतेन कलाश सान लंग में आफ शबी का स्वागत है देखें जैसा कि आप जान रहे होंगे पीटी के बारे में थोड़ी जानकारी लेके आए हैं जिसमें क्या पीटी जो पीटी में आरच्छन के विशे में थोड़ा से बताएंगे और कितने करना स्टार्ट कर दें कि वह सब बिल्कुल इसमें वीडियो से आपको बिल्कुल जानकारी के लियर हो जाएगी तो सबसे पहले यह क्या कर एंगे जो लोग इंस्टाग्राम पर चलाते हैं वह लोग आप फालो कर लेंगे यह मेरा नाम है इसके बाद देकि टेलिग्राम चैनल भी जॉइन कर लेंगे डिस्क्रिप्शन में लिक दिया हुआ है वाट्सप गूरू भी जॉइन कर लेंगे तो आई ये बात करते हैं जो लोग नेकपाल की तैयारी करना चाहरे है वो लोग क्या करेंगे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे देखेंगे भाई सबसे पहली बात तो देखेंगे सबी लोग इसमें पर परिशान है जितना भी बच्चा है पूरा परिशान है कितने स्कोर वाले तैयारी करें अब देखिए सबसे अच्छी बात अगर आपके 70 बन रहे हैं परसेंटाइल में बात कर रहे हैं परसेंटाइल में तो आप बेफिकर बिलकुल ही लग जाए तैयारी करनाया इस्टाट कर दीजिए बिलकुल जब आप अभी से तैयारी करेंगे तभी मतलब सब कुछ हो पाएगा अगर आप लोग टायम लगाएंगे कि नहीं स्कोर कार्ड दिख्या चुका है आप सूछोंके फार्म आ जाए तो बहुत टाइम हो चुकेगा यह तयारी नहीं हो पाएगी तो जिन लोग के 70% नमबर आए हैं 70 percentile में नमबर आए हैं वो लोग बिल्कुल ही तयारी में लग जाएंगे बे फिकर लग जाएंगे बिल्कुल आज सही तयारी में अपना लग जाएंगे तो यह तो मतलब आप लोग याद रखेंगे 70% वाले बिल्कुल ही मतलब अपने आप बिल्कुल तयारी में लग जाएंगे एक तरीके से आज ही से स्टार्ट कर दें आप देखें नेक्ट क्या है इस पूर यह हमने बता दिया परसेंट बहुत लोगों कमेंट जारा सर मेरा सेप नहीं किसका सेप नहीं तो 70% परसेंटाइल है जिसका वो तो एकदम तयारी में बिल्कुल आज सही लग जाएं बिल्कुल ही तयारी में लग जाएं और देखिए यह ज़्यादा भी हो सकता है ज़्यादा नहीं होगा फिलाल ज़्यादा नहीं होगा यह क कमी इससे रहेगा क्योंकि देखिए आप क्या हुआ है कि आयोग ने कह दिया है कि लगभग साढ़े-4,600,000 लोगों तक बुलाया जाएगा इसमें जो फार्म भराया जाएगा चाल लाग से उपर फार्म पढ़ेंगे चाल लाग से ज़्यादा यह फार्म वो लोग पास करेंगे PT में क्या है वो चाल लाग से ज़्यादा वो लोग पास करेंगे PT में कम से कम चाल लाग से वो लोग ज़्यादा ही पास करेंगे तो ये चीज बिल्कुल निश्चित्ता है कि 4 लाग से ज़्यादा लोग पास करिक किये जाएंगे तो इसका परसेंटाइल है वो कम ही रहेगा 70 परसेंटाइल वाले तो बिल्कुल ही सेफ हो जाएंगे और जो मतरब मेरे हिसाब से तो 60 परसेंटाइल जाएगा 60 प्लस जाएगा थोड़ा 19 भी सो सकता है इससे जादा नहीं जाएगा 4 लाग बच्चों को आपको बुलाना कम साड़े 4 लाग लोगों को बुलाना है तो यार चैनल को आप लोग सस्क्राइब कर लेंगे जानकारी आपको मिलती रहेगी और जो नेकपाल के तैयरी कर रहे हैं वो लोग बिल्कुली चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे इसमें क्लासे भी नेकपाल की चलें देखिए आवेदन कब से सुरूँँगे तो देखिए जो नेकपाल के लेकपाल है न जो लेकपाल है लेकपाल के जो आवेदन स्टार्ट होगा भाई ये लास्ट नवंबर से स्टार्ट हो जाएगा इसका भाई लास्ट नवंबर से फार्म स्टार्ट हो जाएगा लास्ट नवंबर से स्टार्ट हो जाएगा अब देखिए कटाफ परसेंटाइल कम क्यों रहेगा और एक चीज है अब देखिए जो वैकेंसी आठ हजार थी वाट हजार से ये ज़्यादा भी हो गई है क्योंकि 2000 पुराना डाटा था हूँ 2015 से 19 का डाटा था इसके बाद अब ये जो नीव वैकेंसी आई है ये इसमें प अब दन कब से सुरू हों गए भाई लास्ट नमंबर से स्टार्ट हो जाएंगे भाई आवेदन तो आप लोग आभेदन की शिंटा मत करिये कि आवेदन कम भरे तयारी अपने बिल्कुल जारी रखेंगे आभ इससे बिल्कुल बहुत अच्छी तयारी बनाएंगे अगर आ नेक्स्ट क्या है नेक्स्ट देखेंगे यार इसमें नेक्स्ट क्या है करा पीटी कटाब में आर अच्छन है कि नहीं है आप देखें पीटी में आर अच्छन यार होगा कि नहीं होगा पीटी में आर अच्छन तो मुस्किल है भाई क्यों आर अच्छन मुस्किल है देखिए इसमें यार इसलिए मुस्किल है क्योंकि देखिए उन्होंने पहले एक क्राइटेरिया बना दिया है कि जो लोग इतने परसंट लाएंगे जो भी जितने परसंट 60 परसंट या 70 परसंट लाएंगे वही लोग मतलब इसमें qualified कर पाएंगे वही लोग qualified इसमें कर पाएंगे तो इसमें देखिया आरच्छड के मतलब मिलने के बहुत कम chance है बहुत कम chance है भाई बहुत कम chance है इसमें बहुत कम chance है यह आरच्छड मिल जाए इसमें जो कटाप बनेगा भाई तो ज़्यादा नहीं मतलब सेमी बनेगा सभी का मेरे हिसाब से जो सेम बनेगा क्योंकि देखिए बैकेंसी थी नहीं ये तो एक्जाम कौलिफाइड ही करना था तो कौलिफाइड तो यार सभी के लिए बिल्कुल कंपलसरी होगा कि कौलिफाइड करना है और वैसे तो मुस्किल अगर इसमें कटाप बनेगी देखिए जो अगर कटाप बनेगी अगर कटाप इन्हों ने बना दी इसमें कटाप अगर बनी अगर इसमें कटाप बनी तो भाई इसमें जो जनरल है न जनरल के 70 से उपर नहीं जाएगा पर्सेंटाइल में बात कर रहे हैं, पर्सेंटाइल में बात कर रहे हैं, 70 पर्सेंटाइल से उपर नहीं जाएगा, जर्नल का बिल्कुली 70 पर्सेंटाइल से उपर नहीं जाएगा, और रही बात जो SC की रही, SC, O, B, C, जो ST साब कुछ है न, उसका 60 पर्सेंटाइल, इससे ज बना रहे हैं वो लोग जनरल OBSCST की तो इसमें दोई कटाब बनाएंगे जनरल की माझन लिए सेवंटी परसेंट तक जाएगे और इसके बाद जो बीक यासी एक दो नंबर कम कर दीजिए आप दो चार नंबर कर देंगे कम कर देंगे तो यह बीसी और यह CST की बन जाएगे तो यह इसका process रहेगा अगर मालो देखिए reservation मिल ला है तो अच्छी बात है नहीं मिल ला तो भी अच्छी बात है क्योंकि उन्होंने पहले बोल दिया इसमें कोई vacancy तो है नहीं कितने percent दिया जाए अगर मेरे हिसाब से देखिए जो है न इसमें क्या है reservation सायद कोई ना मिले या दे भी शकते हैं अगर देंगे तो जादा अंतर भाई नहीं रहेगा ठीक है न तो जादा अंतर नहीं रहेगा सभी लोग यार comment करेंगे अपना अपना number of percentile जरूर comment करेंगा सभी लोग comment करेंगे Thank you class आपने के चैनल को subscribe भी कर सकते हैं जी जानकारियों के लिए class भी इसमें चलने class भी ले सकते हैं Thank you, धन्यवाद